रोटरी क्लब जयपुर सिटीजन की ओर से शुक्रिया प्रेज़िडेंट अवार्ड सेरेमनी का आयोजन किया गया। जयपुर के होटल ललित में आयोजित कार्यक्रम में रिटायर्ड IAS अशोक जैन, पूर्व DGP मनोज भट्ट भी मौजूद रहे, जबकि कार्यक्रम के मुख्य अतिथि परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास रहे। आज क्लब के अध्यक्ष सुधीर जैन का आखिरी दिन रहा, तो वहीं नवनिर्वाचित अध्यक्ष अमित अग्रवाल ने क्लब के सभी सदस्यों को शुक्रिया कहा। कार्यक्रम में रोटरी क्लब जयपुर सिटीजन के कई सदस्यों को सम्मानित भी किया गया। जयपुर में आज राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण की ओर से विधिक सेवा के प्रचार प्रसार के लिए एक दिवसीय राज्य स्तरीय पैरालीगल वॉलंटियर की कार्यशाला का आयोजन किया गया। ओटीएस सभागार में आयोजित इस कार्यशाला का उद्घाटन रालसा के सदस्य सचिव अशोक जैन ने किया। समारोह को संबोधित करते हुए जैन ने कहा कि राज्य में विधिक सेवा के प्रचार प्रसार के साथ साथ पैरालीगल वॉलंटियर्स की जेलों के सुधार में भी अहम भूमिका साबित हो रही है और कार्यशाला में पीएलवी को जेलों में कैदियों से जुड़ी योजनाओं के साथ उनके विधिक अधिकारों को लेकर भी प्रशिक्षण दिया गया। कार्यशाला में रालसा निदेशक अर्चना मिश्रा, उप सचिव तोशिता मालानी, नीरज भारद्वाज सहित कई विशेषज्ञों ने प्रशिक्षण दिया।
Rajasthan राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा नालसा की स्कीम में खोले गए लीगल एड क्लिनिक के तहत जेल लीगल एड क्लिनिक जो Rajasthan में सतानवे है, 97, उनमें काम करने वाले पैरालीगल वॉलंटियर्स के प्रशिक्षण का आयोजित किया गया है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य जेलों के संदर्भ में हम दो तीन चीज़ें सुनिश्चित करना चाहते हैं। एक तो जो इनमेट्स हैं उन इनमेट्स का लीगल रिप्रेजेंटेशन हो, लीगल अधिकार हो, उनको समय पर विधिक सहायता मिले, पहला उद्देश्य ये। दूसरा, जेलों में उनके जो मानवीय अधिकार हैं वो सुरक्षित रहें।
और अब बात करते हैं वरुधरा की उस बेटी की जिसने पूरे Rajasthan का नाम रोशन किया है। फेमिना मिस इंडिया 2019 की हम बात कर रहे हैं। Rajasthan के सुमन राव ने प्रदेश का नाम रोशन किया है ये अवार्ड अपने नाम करके। तो सुमन राव ने मीडिया से बातचीत में राजस्थानी भाषा में बहुत सारी बातें की।
मारो पूरो परिवार अटे है, सब जना अटे, सब जना मन देखी रहा है, मने मने जो महसूस हो रहा कहीं एक्सप्लेन नहीं कर सकी रहो आप लोगों ने, पर लेकिन घणो बढ़िया लगे, हाउ लागी रहो है।
कुल मिलाइन हाउ लागी रो आपने?
और अब खबर उत्तराखंड से, जहां पर विश्व प्रसिद्ध पीरान कलियर में साबिर पाक दरगाह की सुरक्षा व्यवस्था में पुख्ता इंतजाम में लापरवाही।